Hello friends, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए खूबसूरत से baby shoes लेकर आई हूँ। ये shoes न्यूबॉर्न बेबी से लेके तीन महीने के बच्चे को इजीली आ जाएँगे और ये shoes बनाने बहुत ही आसान है और देखिए बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये baby shoes के लिए हमने सैंतीस फंदे लिए हैं, थर्टी सेवन स्टिचेस लिए हैं। इसको हम बेबी वूल में बना रहे हैं और इसको हम दस नंबर की सिलाई से बुनाई कर रहे हैं। अब ये हमारी पहली सिलाई है उल्टी साइड से, तो हमने इन सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा सीधा बुनाई करेंगे। अब हम सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से ये हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई है, तो पहला फंदा उतार लेंगे। हम सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा सीधा बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से ये हमारी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई है, तो पहला फंदा उतार लेंगे। सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब हम सीधी साइड आ गए। ये हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है, तो हम पहला फंदा उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा। देखिए धागे को सिलाई पे ऐसे घुमाएंगे, एक जाली बन जाएगी। दो फंदों का उल्टा एक बनाएंगे। फिर से धागे को सिलाई पे घुमाएंगे, दो फंदों का उल्टा एक बनाएंगे। धागे को सिलाई पे घुमाया, दो फंदों का उल्टा एक बनाया। अब हम ये पूरी सिलाई ऐसे ही बुनाई करते जाएंगे।
आखिर का फंदा सीधा बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से ये हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई है। पहला फंदा उतार लिया। सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। इस डिज़ाइन में हमने उल्टी साइड की सभी सिलाइयों को उल्टा ही बुनाई करना है। अब हम देखिए फिर सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से जैसे डिज़ाइन की हमने पहली सिलाई बनाई थी वैसे बनानी है। पूरी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे सीधी साइड से। उल्टी साइड से फिर हम पूरी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे। फिर हम डिज़ाइन की जैसे तीसरी सिलाई बनाई थी जाली बनाएंगे ऐसे। अब हम ऐसे ही इसको बुनाई करते जाएंगे। ये हमारे शू का पहला भाग बनकर तैयार हो गया। हम यहाँ से देखिए गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये टोटल देखिए ये हमने अठारह सिलाइयाँ बुनाई की हैं और ये देखिए यहाँ से नौ धारियाँ हैं। अब हम शू का आगे का भाग बनाएंगे तो वो कैसे बनाना है। ये हमारे टोटल सैंतीस फंदे हैं तो अठारह अठारह फंदे दोनों साइड रखेंगे, बीच में हमारा एक फंदा आएगा। तो पहले हम देखिए ये अठारह फंदों को सीधा बुनाई करेंगे। इसको हम, ये सीधी साइड है, सीधी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे, इसको हम एक गिनेंगे, दो, सभी फंदों को सीधा बुनाई करना है, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। अब बीच में ये हमारा एक फंदा है, इस पे हम अब फंदे बढ़ाएंगे। तो हमने देखिए इसको एक बार बुनाई किया, धागा आगे की तरफ करके फिर से इन फंदों को बुनाई किया। यहाँ हमारे एक, दो, तीन फंदे बन गए। तीन, धागा आगे किया, चार और पाँच, पाँच फंदे बन गए, धागा आगे किया, छः और सात, धागा आगे किया, फिर से बुनाई किया, आठ और नौ, धागा आगे किया, दस और ग्यारह। ये हमने ग्यारह फंदों को यहाँ पर बना लिया। हम बड़े बच्चे का बनाएंगे तो यहाँ पर जैसे हमने ये ग्यारह बना लिए फंदे, तो आप तेरह, पंद्रह ऐसे दो दो फंदे बढ़ते जाएंगे, वैसे बनाना है। बाकी बचे हमारे अठारह फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब ये देखिए हमारी सिलाई पे टोटल सैंतालीस फंदे हैं। पहला फंदा उतार लिया। अब हम देखिए सभी फंदों को सीधा बुनाई करेंगे। अब हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब हम देखिए सीधी साइड से सीधा बुनाई करते जाएंगे और उल्टी साइड से हम उल्टा बुनाई करेंगे। ये हम शू का बीच का भाग बना रहे हैं। अब ये हमारे शू का ये वाला भाग भी बनकर तैयार हो गया। यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमने सोलह सलाइयाँ बुनाई की हैं। अब हम शू का आखिर का भाग बनाएंगे, वो कैसे बनाना है। अब ये हमारी सीधी साइड है। सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना, धागा आगे करेंगे, सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे, सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे।
अब हम सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे। अब हम देखिए सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करते जाएंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करेंगे। ये हमारे शू का नीचे का भाग भी बनकर तैयार हो गया। यहाँ से हम धारियाँ गिने तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, टोटल ये हमने नौ सलाइयाँ बुनाई की हैं और ये हमारी पांच धारियाँ हैं। अब हम उल्टी साइड से सभी फंदों को बंद करेंगे। तो हमने कैसे बंद करना, देखिए दो फंदों का ऐसे उल्टा एक बनाया, फिर इस फंदे को सलाई पे लिया, दो फंदों का उल्टा एक बनाया, फिर इस फंदे को सलाई पे लिया, दो फंदों का उल्टा एक बनाया। अब ऐसे करके हमने सभी फंदों को बंद करना है। अब हम यहाँ से धागे को काट देंगे। और इसको पक्का कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा खूबसूरत सा शू बनकर तैयार हो गया। अब इसकी सिलाई करेंगे तो सीधी साइड देखिए हमारी ऊपर की तरफ है, इसको फोल्ड करेंगे तो उल्टी साइड हमारी बाहर की तरफ आ गई। पहले हम इसका ये एडी वाला भाग सिलाई करेंगे, फिर हम ये नीचे वाला भाग यहाँ तक सिलाई करेंगे और इसको यहाँ से हम गोल सिलाई करेंगे। अब हम ये वाला धागा सुई में डालेंगे और ये नीचे वाला भाग हम यहाँ तक पहले सिलाई करेंगे।
अब यहाँ से हम इसको गोल सिलाई करेंगे। तो देखिए ऐसे पास पास टांके ले लेंगे। ये हमारा खूबसूरत सा शू बनकर तैयार हो गया। ऐसे ही खूबसूरत से Shoes आप अपने बेबी के लिए बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।